अरजुन कर्ण की पिछले जन्म की क्या कहानी है और उस जन्मे में भगवान स्रीकेशन की क्या भूमका थी हिंदु धर्म के अंसार हमारे आज का जीवन हमारे पिछले कर्मों से जुरा होता है कहते हैं अच्छे कर्म और अच्छे काम से ही अच्छा भविस और अच्छा जीवन मिल सकता है पौणारी ग्रंथों के अनसार कंड और अर्जुन की दुस्मनी सिर्फ महा भारत तक सीमित नहीं थी बलकि कई जन्मों से चल रहा था पौणारिक ग्रंथों के अंसार अर्जुन पूरुजन में नरायन के जुर्वा भाई नर थे और कण अपने पूरुजन में दमबोधव नाम का असुर था दमबोधवा ने भगवान सूर की तपस्य करके उनसे एक हजार कवच का वर्दान मांग लिया था इस कवच के साथ एक और वर्दान जुड़ा था कि हर कवच को तोड़ने के लिए एक हजार साल तपस्य करनी पड़ेगी और कवच के तूटते ही वैविक्ति भी मर जाएगा जिसने उसे तोड़ा है नर और नरायन ने बारी बारी से तपस्य करके दमबोधवा के नौसुन उन्याद्वी कवच तोड़ दिये और जब एक कवच बच गया तो असुर सूर लोक में जाकर छुप गया महभारत की युद्ध में इस असुर का अंत अर्जुन ने किया महभारत की कथा में एक ही विक्ति था जिसके बारे में माननता थी कि उसने कवच कुंडल के साथ जन्म लिया था यह कोई और नहीं बलकि कर्ण ही थे दरसल कर्ण ही पूर्व जन्में दमबोधवा नामक असुर था कर्ण का वद करने के लिए केष्ण और अर्जुन को वापस पुना जन्म लेना पड़ा था पूर्व जन्म में जब दमबोधवा का कवच तूटता और नर्नानायर में से एक किम्रत्त होती तो दूसरा अपने तब से दूसरे को जीवित कर देता और दमबोधवा से युद्ध करने लगता तब तक दूसरा भाई तब करता रहता इस तरह नर्नानायर के ताल मेल से दमबोधवा असुर का अंत हुआ पूर जन्में स्रीकेष्ण के जन्म की बात की जाये तो वह भगवान विश्णू के आठवे आउतार माने जाते हैं यानि इससे पहले भगवान स्रीकेष्ण का साथ बार जन्म हो चुका था लेकिन मूल रूप से यह माना जाता है कि केशन पूर जन्मे में नरायन ही थे धन्नवाद